कोरोना महामारी से जूझ रहे समूचे विश्व में वायरस से बचाव के लिए टीकाकरण अभियान चलाया जा रहा है। तो दूसरी ओर नार्वे से एक हैरान करने वाली खबर आ रही है। नार्वे में Corona Vaccine लगाने के बाद 29 लोगों की मौत हो गई है। बता दें कि नार्वे में अमेरिका की फार्मा कंपनी फाइजर की वैक्सीन लगाई जा रही है। गौरतलब है कि नार्वे में 27 दिसंबर से टीकाकरण अभियान शुरू हुआ था। जानकारी के मुताबिक वहां अब तक तीस हजार से ज़्यादा लोगों को टीके लगाए जा चुके हैं और वैक्सीन के साइड इफेक्ट कई लोगों में देखने को मिले हैं, जिनमें से 29 लोगों की मौत हो गई है। नार्वे में वैक्सीन लगाने से जिन लोगों की मौत हुई है, उनमें गंभीर साइड इफेक्ट देखे गए हैं। इन साइड इफेक्ट्स में एलर्जिक रिएक्शन, बहुत ज़्यादा बेचैनी और तेज बुखार शामिल है। बता दें कि जिन लोगों की मौत हुई है, उन्हें वैक्सीन का पहला डोज ही दिया गया था। वहीं वैक्सीन से 29 लोगों की मौत की बात सामने आने पर नार्वे की सरकार का कहना है कि बीमार व बुजुर्गों के लिए कोरोना टीकाकरण काफ़ी जोखिम भरा है। जानकारी के मुताबिक नार्वे में जिन 29 लोगों की मौत हुई है, उनमें बुजुर्ग व्यक्तियों की संख्या ज़्यादा है। बता दें कि मौतों के पीछे का कारण वैक्सीन का ही साइड इफेक्ट माना गया है। वैक्सीन लगाने के बाद वे गंभीर रूप से बीमार होने लगे। गंभीर बीमार होने के बाद उनकी मौत हो गई। हालांकि यह भी कहा जा गया है कि इस तरह के मामले दुर्लभ हैं।